हेलो फ्रेंड्स तो अज मैं आपके ललागन की डिलोन कीक लिए इस इससामेंट में आपको मैं आपको इससामेंट के साथ यह भी बताऊँगा कि लास्ट टेट क्या है आपके सम असामेंट समिश्टिन की और कैसे आपके आपके assignment को submit करना है और साथ में कैसे better presentation कर सकते हो assignment में और कैसे आप improvement कर सकते हो assignment में बूब मैं एक ही वीडियो में बताऊंगा मैंसे एक ही वीडियो में आपको पोरा पोरा method में बताऊंगा कि कैसे आपने बनाना है कैसे submit करना और कहां submit करना है और कैसे आप better presentation कर सकते हो assignment में क्योंकि में अगर आप assignment में better presentation करते हो तो आप अच्छा score कर सकते हो और साथ में मैंने एक playlist नई गूरू solid assignment की session के लिए उसका link मैं इस assignment box में insert कर दिया है और साथ में जो इस assignment का question paper है उसका link मैं इस assignment box में insert कर दिया है तो वहां से जाके आप question paper को download कर सकते हो और साथ में मेली playlist को भी check कर सकते हो जो भी मैंने assignment upload किये session के लिए ताकि अगर आपको ये assignment करना जाते हो अगर वो playlist में upload की हुई है मैंने playlist में given होगी तो आप वहां से जाके कर सकते हो तो हमेशा जब भी आप YouTube पे कोई study video देखते हो तो हमेशा उसका distance box चेक किया करो क्योंकि decision box में lady terms given होती है जैसे मालों आपकी किसी YouTuber ने अगर मालों तीन पार्ट में कोई assignment बनाई है या कोई video बनाई है study video तो अगर मालों थर्ड पार्ट को बतार आप थर्ड पार्ट देख रहे हो तो बाकी के दो पार्ट का link हमेशा यूट्यूट्यूबर ने decision box में insert किया होता है तो हर एक assignment में हमेशा या कोई video भी study video आप देखते हो तो हमेशा decision box चेक किया करो और कभी भी आपको कोई भी problem आती है इगनू में तो किसी से भी inquiry मत करो कि कोई आपको कुछ भी पतास्त कोई बोले कैसा करो बैसा करो अगर कोई भी आपको problem है कोई भी issue है इगनू से related तो direct आपके study center से contact करो या फिर आपके regional center से contact करो क्योंकि सबसे better guidelines आपको आपका study center ही दे सकता है या फिर आपका regional center दे सकता है किसी और से आप पूछा होगी वो आपको wrong information भी दे सकता है फिर उसको भी knowledge नहीं होगी हो वो कुछ ऐसे पतादेगा कि यह है करो वो करो लेकिन for your better guidelines हमेशा आपके study center से contact करो किसी से मत पूछो direct आपके study center से contact करो क्योंकि वो ही आपको सबसे अच्छी guidance दे सकता है तो अगर आपको मेरी assignment अच्छी लगे तो मेरी assignment को like कीजिए मैंने तार्गेटर का 500 likes का तो मेरे 500 likes के दार्गेटर को पूरा करे में लिए help कीजिए और जो मैंने लिंक decision box में insert किया playlist का उसको अपने study course में share कीजिए अपने friends का share कीजिए ताकि कोई और students भी इग्नो से लेडेटर जो students है वो अपने assignment time से बना सके और time से submit कर सके आप भी अपने assignment time से बनाना और time से submit करना और अगर आप मेरे चैनल पर पहली वार आएंगे तो मेरे चैनल को subscribe किजिए और bell icon को press किजिए ताकि next time मैं कोई e-group assignment upload करूँ तो उसकी notification आपको जल-जल मिल सके और अगर आपको subject से related assignment होगी तो आप time से बना सकते हैं मेरे एकनो assignment की 10 pointer scale में कि आपको लगता है 10 pointer में से किस level assignment में और कोभी suggestion हो assignment या video importance related तो वो भी आपने मुझे पताना है ताकि next time में next session में और अची assignment बना सकूँ और आपको और अची assignment कर सकूँ और जब भी आपको assignment बापिस मिले submission के बाद तो आपने मुझे जरूर बताना कि आपको 100 में से कितने marks मिले 100 में से कितने marks मिले ताकि next section में next year में मैं और improvement कर सकूँ और आप और अची score कर सकूँ और comment section में जुरूर आपने यह भी पताना है कि अगर कई पर भी error होगा assignment में तो क्या error है और क्या correction है तो वो भी आप मुझे पताना comment section में ताकि बाकी के एगनों से लेटेट students comment section चेक करके उस error को correct कर सके तो error जुरू बताओ कि क्या error है और क्या उसी correction है और चैनल को subscribe जुरू करो और bell icon को जुरू प्रेस करो और अगर assignment अच्छी है गे तो मेरे assignment को like किईजिए तो यह है आपका question paper आपके assignment का इसका link में डिस्टिन बॉक्स में इंसर्ट कर दिया है तो बहाँ से जाके आप उसको download कर सकते हो तो सिर्फ आपने last page ही print out करना है पूर के पुरी assignment print out करने के जूरू नहीं है सिर्फ आपको last page ही print out करना होता है और जहां पर सिर्फ questions हों दिया अपके सारे-सारे questions सिर्फ उसी page को print out करो और उसको assignments पहले attach करो यह आपका compulsory attach करना और सिर्फ पहले जब यह आप कोई भी assignment मिलती है आपको unsolved assignment इग्नूर से मिलती है कहीं और से आप दूनते हो तो सिर्फ पहले आपने हमेशे चेक करना आपका subject code हमेशे आपका subject code सिर्फ पहले चेक करो और second आपने चेक करना है session क्योंकि अगर आप previous session के assignment बनाओ दें तो उस इस session के लिए आप assignment बनाते हो उस session जुरूर चेक करो कि वो session के लिए है या नहीं तो session जुरूर चेक करना आपका और फिर लास पेज ही प्रिंट आउट करना है पूरी एक पूरी assignment प्रिंट आउट करने की जूरूरत नहीं है अगर जो link मैंने दिया है in this inbox में अगर वो working नहीं करेगा तो आप एकनों की website पर जाके download कर सकते हो और आपकी assignment वो 100 marks की होती है अगर मालो कहीं पर आपको words नहीं लिखे है तो आप अपने according कर सकते हो जैसे मालो अगर आपको two marks का कुल question है उसमें लिखा नहीं कितने words नहीं करो तो two marks खिल्या आप जनली 50 words लिखो वैसी अपने according कर सकते हो अपने एude कर सकते है कर सकते हां तो नेक्स्ट में आपको ये बताऊंगा कि आपकी समिशन रेट है और कैसे आपने समिट करना और कहां आपने समिट करना आपकी असाइमेंट को तो जो स्टुडेंट ने अन्रोल किया है इस साल जुलाई में उनकी लास्ट डेट है अप्रेल नेक्स्ट येर में और जो स्टुडेंट नेक्स्ट येर जन्वरी में अड्मिशन लेंगे उनकी last date है October next year में तो ये dates के बाद change हो जाती है जैसे April world date आपकी March हो जाएगी October world date जाके September हो जाएगी तो ऐसा मत करोगी आप last date पे submission करो आपकी assignment को इसको try करो July वाल student इसको April में जाके January, February next year में submit कर देना और वैसे January वाल students इसको October वाल जाके June, July में submit कर देना अब time से आप submit कर दोगे इसका फाइदा क्या रहेगा आपको अगर अब time से submit करोगे तो आपको time से बापिस मिल जाएगी और में लिए जो एगनू में आपके जो question paper होते है assignment के यान जो questions आते हैं chances होते हैं उनमें से ही questions आपको final exam में आए तो आप time से assignment को submit करना ताकि आपके time से बापिस ले लो तो एक तरह की जो आपकी questions है assignment में available तो एक तरह की important questions है जिनके chances maximum होते हैं आपकी final exam में आने के तो जो भी current assignment है या पिछले साल के submit भी देख लेना और साथ में अगर आपको यासे मनलों दो में से आपको 1 ही करना है तो assignment में तो आपको एक ही करना है लेकिन final exam के लिए आपको दो-no questions पढ़ने हैं वह सब्थर जो आपने questions नहीं किया वो वाला exam में आए तो option में एक सारे क सारे जो भी questions अभी available होते चाए option है नहीं है सारे के सारे कुश्चन आपको फाइनल एक्जाम के लिए पढ़ नहीं है और कहां आपने समिट करनी आपके assignment तो coordinator of the student study center तो जो भी आपने study center select की होंगे तो बहाँ पर study center में कोई निको यापके coordinator select होते है protocol program के लिए जैसे bachelor of arts के लिए different होंगे bachelor of sciences के लिए different होंगे bachelor of commerce के लिए different होंगे जो भी आपका course है उसके लिए आपके coordinator different होंगे तो assignment बनाने से पहले आपके coordinator या फिर आपने study center से पूछना है कि आपने assignment की शिव में नहीं है जैसे कई ज़गे बोलते हैं कि आप blue ship में नहीं हो कई ज़गे बोलते हैं file में नहीं हो कई ज़गे बोलते हैं कि notebook में नहीं हो तो वो सारी जानकर या आपने study center से पहले ले लिए बनान से पहले ताकि आप according to study center assignment नहीं हो और आप अच्छा स्कूर करो कई ज़गे study center बोलते हैं कि आप common subject की assignment एक में बना सकते हो जैसे माल लोग मैं example लेते हो हिंदी का subject जैसे माल लोग हिंदी के दो subject है तो अपने study center से पूछना है कि हम common subject की assignment एक में बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं तो एक तरह की saving हो जाएगी आपकी क्योंकि आपकी जो particular assignment है पर्टिकलर टीचे के पास जाती है, जैसे आपके हिंदी के असाइमेंट है तो हिंदी के टीचे के पास जाएगी, इंग्लिश के असाइमेंट है तो इंग्लिश की टीचे के पास जाएगी, तो पहले ही जानकर ले लो किसी विर्म भी बनाने है कैसे बनाने है और एक भी मनासकते है या नहीं मनासकते तो जो आपके assignment है वो आपकी 30% weightage है इसकी means 100 marks की assignment है तो जो final result आपका बनेगा उसमें 30% weightage आपकी assignment है और 17% weightage आपकी final exam किये तो 30% weightage बहुत जादा है आपकी, तो try करो 25% से जादा कि score करेंगे, try करो, ताकि आपका क्या हो, अगर आप 25% से उच्छे उपर score करते हो, assignment में 30% में से, तो आपका pointer बहुत ही अच्छा बनेगा, तो main improvement के लिए आपको, जो आपका percentage या फिर आपको pointer की improvement के लिए, assignment बहुत ही important है, अगर आप assignment में अच्छा score करते होगे, आपकी final percentage, final pointer अच्छा बनेगा, और जो आपके assignment है, वो 100 marks की है, और इसमें minimum 35 marks, पासिंग के लिए चाहिए, 35 number चाहिए, लेकिन आपने कभी assignment बनाई होगी, school level या कहीं पर भी, अगर आपके 10 marks के assignment है, तो आपको 7-8 marks मिली और अगर इंप्रूब्मेंट कर दिये तो 8-9 मिल सकते है, तो मिस आपको 70-80 marks बने हो 100 मिली जाएगा, अगर आपने assignment को पूरा किया है, तो next में आपको बताऊंगा कैसे आपने assignment को improvement करनी है, assignment में कैसे improvement करनी है, means आपने 70 को 80 में convert करना और कैसे 80 को 90 में convert करना है, means आपने improvement कैसे ही करनी है, तो उसके लिए आपके जो भी आपने study center slack किया होंगे, वो जिनले आपको कोई ने कोई study institute ही होता है, मेले degree college, कोई ने कोई institute ही होगा study institute, तो आपके आसपास, कोई ने कोई आपके friends या कोई known, वहाँ पर regular courses कर रहे होंगे, तो जैसे मालों आपके हिंदी का subject है, तो आपके जो assignment जाती ही, वो हिंदी के teacher के बा को देते हैं नमबर, अगर आप lengthy लेगोंगे उस नमबर देंगे, कर teacher ज्यादा pages भर होगे उसमे नमबर देंगे, कर teacher से प्रॉपर सजास जाकर sketch pen से लिखोगे उसमे नमबर देंगे, तो वो जानकर ये आपने regular students से ले ले नहीं है, कि हिंदी के teacher किस place पर नमबर देंगे, क क्योंकि आपने हमेशा देखा होगा, कई भी आपने assignment बनाते हो, अगर आप according to teacher हमेशा assignment बनाओगे, तो आप automatic अच्छा score करते हो, तो according to teacher assignment बनाने के लिए करो, जो भी regular student बहाँ पर पढ़ रहे होगे, उनसे जानकर ले ले लो कि teacher कि स्विफ़र नमबर देंगे, ऐसा ही assignment तो English के student से पूछना है, क्योंकि जो English का student पढ़ रहा होगो, उसको better guidance दे सकता है, तो को भी आपका subject होता है, तो जो भी बहाँ पर regular student उस subject को पढ़ रहे होगे, जिसके आप assignment बना रहे हो, तो उनसे जार करी particular digit की ले लो, ताकि आप according to teacher assignment बनाओ, और आप अच्छा score करो, main improvement के लिए आप अपने according भी को improvement कर सकते हो, इस तरह की बहुत सारी videos YouTube पे अबलेवल है कि आप improvement कैसे कर सकते हो, उनको आप दे सकते हो, तो main target assignment को improve करना है, और better presentation हमिशा रखने है assignment में, तो आप videos भी दे सकते हो, YouTube में बहुत सारी videos है, या फिर अपने according पे आप improvement कर सकते हो, आपको कोई भी प्राउब्लम आती है एक गुरू में जैसे मैंने बताया था कि तो हमेशा डारेक्ट आपके study center पूछो किसी और से पूछो कि कुछ बोलेगा हो वह accurate हो भी सकता नहीं वह सकता है तो better है कि better guidelines के लिए कोई भी issue होता है किसी topics related, assignments related, examinations related, subject related कोई भी issue हमको होता है तो डारेक्ट आपके study center से आप contact करो जो किससे better guidelines आपको study center दे सकता है या फिर आपने regional center से भी contact कर सकते हो तो हमेशा किसी भी issue से related direct contact करो आपके study center से तो इस तरह का front page मिना सकते हो आप इसमें मैंने आपका enrollment number डाला है आपका name आपका address, program code, regional center, study center, study center code, mobile number, email इसमें try करो mobile number और email बोही इंसर्ट करना जो आपने registration के time इगनु में insert किया है अब इस तरह की file आप नसके हो word file में नसके हो तो नहीं subject name है अब इसके advantage क्या रहेगी अब जो भी management details आ लिए यह सारी details आपकी common रहेगी हर semester में हर year में और हर subject के लिए तो means अगर आपने इस तरह का front page बना दिया है और इसका printout ले लिए आपने तो same printout के आप बहुत जारे reports करा सकते हो same pages आप बहुत जारे किसी भी semester में उसकर सकते हो, किसी भी year में उसकर सकते हो, किसी भी subject के लिए उसकर सकते हो means आपकी एक तरह की saving हो जाएगी, अगर मालो आप इसमे subject code आपने डाल दिया subject name डाल दिया, तो अगर आप एक बार printout ले लोगे तो वो printout आप सिर्फ उस subject में use करोगे और बैसे अगर मालो इसमे semester डाल दोगे या year डाल दोगे, तो same page आप use तो कर लोगे 3-4 subject के लिए, लेकिन आप उसको उसी semester में use करोगे means next use या next semester में use नहीं कर पाओ, तो try करो front page में ऐसी कोई भी detail मत डालो जो particular subject से related हो, particular year से related हो या पिर particular semester हो तो try करो जो detail में आपने बताई है, इनको ही अपने front page में डाना है, ताकि एक तरकी saving आपकी हो जाए और जब आपका assignment बापिस करोगे, बापिस मिलेगी submission के बाद, तो अगर front page में कुछ में mark नहीं किया है, तो वो front page आप next semester में, next year में किसी और semester में भी किसी और subject के लिए use कर सकते हो, तो for saving front page में ऐसी detail मत insert करो और तो front page आपने पहले attach करना है, और उसके अपने attach करना आपका, जो अपका identity card आपको इगनू से मिला है, उसका print out लिलो, और उसकी बहुत सर्फोट से लिलो, ऐसे identity card attach करना कंबल से नहीं है, लेकिन for better presentation, आपको identity card attach करना चाहिए, क्योंकि अगर मालो अपने front page में कोई-कोई error दिया है आपकी detail में, तो जो अभी आपका studies entry आइगनू वले है, तो बहाँ से आपकी correction कर सकते है, identity card थे, क्योंकि आपको आपकी detail unique है, और तो third आपने attach करना, आपका question paper, जो मैंने बताया था कि आपकी question, assignment question booklet में last page होता है, जनरी, आपके action 2 page है, उसका print out ले ले उसी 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 page का, और fourth आपने attach करना, आपकी assignment, तो पहले आपका front page, फिर आपका ID card, फिर आपका question paper, फिर आपकी assignment, इसके साथ आप एक और चीज़ अटेच चाहिए सकते हो, आपक पेज ले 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 ले, उसमें handwritten लिख दो, जो मैंने बताया था कि front page में बट ढ़लो, उसके लिए separate page लगा दो, उसमें handwritten लिख दो, उसको attach करना question paper से पहले, अपने according, तो अगर माल लो, study center बोलता है कि आप common subject के assignment, एक ही file या एक ही note में बना सकते हो, तो उस case में क्य application paper फिर assignment, तो front page और ID card आपका एक ही बार यूज होगा, और जब आपको assignment पापस मिलेगी, किसी भी year में, तो अगर आपका front page और ID card में कुछ नहीं लिखा होगा, तो same front page, same ID card आपका किसी और year में, किसी और semester में, किसी और subject के लिए use कर सकते हो, तो saving करने के लिए type करो front page में, ऐसे code element डालो, जो आपकी same select, same year में use होगी, और ऐसा कोई compulsory नहीं है, कि आप इसको type करके बना सकते हो, चाहे तो आप इसको hand unit भी बना सकते हो, proper sketch pencil से शजाज चाके बना सकते हो, ऐसा को fast rule नहीं है, कि आपको इसको type करके बनाना है, इसको चाहे तो आप hand unit भी बना सकते हो, तो अपने कोई भी इंप्रूइमेंट करो आप वो बैटर रहेगा आपके लिए तो चाहे हैंडिटून नाओ चाहे टाइप करके वो बैटर रहेगा तो मैं यह नापको बैटर प्रसेंटेशन करनी है तो किसी पितरी के जाए आप अपने कोडिंग चेंज़िस ला सकते हो स्यामेंट चैनल नापके टीन पार्प के होती है तो जो भी आपका पार्ट चल रहा है और जो भी आपका जो पोश्तिंर हैं और और आप बैटर स्कोर करते हो तो हैट लाइट लिब पोशन जो और जो भी आपका भाग चला कोश्चन है आंसर है बोल्टिल पोशन उनको स्केच पेन या ब्लैक पेन से लिखो और ट्राय करना कि जो आप स्केच पेन ब्लैक पेन यूज करोगे लिखनेगे बीक्तम चला है जो एक लिखने के लिखने ज jijalkãy पुरी पूरी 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 आसायमेंट जोए आप से लिखनेगे लिखनेगे इस crawl गोटर एक या क्लिखने नहीं से स्टए जो डीकट स्केच करना ही लिए क्या करो कि 107 पहले हुब है इसका झिए दियान रकोगी कि इसको आप फाइनलए र् đang को आ modifier करों भी आप जब करें तो बहुं पर भी इसका ध्यान रखेना य। और आस समत करना किया पहले स्केश Alors तो अब this sketch pen तो सेमी black pen और इस applicable में जो भी मैंने question किया है जैसे मानलों अपको कोई question अगर 500 words का अपको करना है तो मैंने इसमे 500 से जादा words का किया है हो सकता मैंने 700-800 words का किया है ऐसा मैंने इसलिए किया है तक आप क्या करो पहले हरे question को पहले पूरा पढ़ो हर एक question आपने पहले पूरा पढ़ना है उसका जो question में आपको main points लगते है question point of view से उनको ही आपने assignment में लिकना है पूरा बुरा लिखने जूरत नहीं है जो आपको question point of view से important लगेंगे सिर्फ आपने उनको ही लिखना है extra content को हटा दो कि इसमें extra content है जो आपको important लगेंगे question point of view से उनको ही अपने assignment में लिखना है तो हर एक question को पहले पूरा पढ़ो और फिर extra content को हटा दो और जो जो main points आपको है उनको लिखो इसका फाइदा क्या रहेगा एक तो आपको assignment प्यार्ण से अच्ची बनेगी second आपको assignment के knowledge भी होगी और मैंने जैसे बताया था कि final exam में chances है कि जो आपके assignment के questions है वो ही final exam में आएंगे तो एक तरह कि आपके assignment नोर्स ही है तो जो आपको assignment पापिस में लेगी तो बहां से आप जब पढ़ोगे तो आप easily उसको remember कर सकते हो आपके assignment के लिए तो हर एक question को पहले पूरा पढ़ो और main-main points आपने लिखना है extra content हाड़ा दो यह तने words में वह उतने उसमें compile करो ताकि आपके assignment भी अच्छे बने आपको assignment के knowledge भी हो और यह से आपके final exam के त्यारी भी हो जाए तो मैं इसमें slowly move कराऊंगा ताकि आपको time मिल सके अगर आपको speed ज़्यादा लगेगी तो आप pause करके भी लिख सकते हो लेकिन मैं इसमें slowly move कराऊंगा अगर speed ज़्यादा होगी तो आप pause करके लिख देना और कोई भी error हो कहीं पर तो उसकी correction जुरूर बताना comment section में और क्यास की कहाँ क्या error है क्या correction है वो भी करना तो अपने according आपके error correction ठीक कर देना कोई भी error होगा अपने तो क्या होगी दो झा तो dot झाल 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 तो यहाँ पर आपकी assignment complete होती है तो अगर आपको मेरी assignment अच्छी लगे तो मेरी assignment को like कीजिए मैंने target का 500 likes का तो मेरी 500 likes के target को पूरा करमी लाइब कीजिए और जो भी आपके study groups है बापर assignment की playlist को share कीजिए उसका link में इंसर्ट कर दिया जैसे में बताया है ताकि कोई और भी इस assignment को time से बना सके और time से submit कर सके और मेरी बागी की assignment भी वहाँ से जा की देख सकता है और अपनी assignment अगर कोई बनानी होगी उन्हें तो time से बना सके और time से submit कर सके आप भी assignment को time से बनाना और time से submit करना तो अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार रहे होंगे तो चैनल को सब्सकाइब केजिए और बैल लाकरिंग को प्रेस केजिए ताकि नेक्स टाइम मैं कोई भी अप्लोड करूँ तो उसके नोटिशिशन आपको जल्द सेल मिल सके तो बैटर जल्दी नोटिशिशन के लिए क्या करो बैल लाकिंग को प्रेस करो चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट सेक्षिन में आपने मुझे बताना है कि मेरी असाइमेट आपको कैसी लग रहे है और कोई भी एरर हो तो उसके को रेक्षिन भी साहत में बताना एरर किया तो वो भी आपने मुझे पताना है ताकि next time में और better assignment बना सकूँ और improvement कर सकूँ और आपको और अच्छी assignment पुराइट कर सकूँ और जब आपको assignment पापस मिले के check होने के बाद तो आपने मुझे जरूर पताना कि आपको 100 में से कितने marks मिले हैं 100 में से कितने marks मिले हैं ताकि next time में और next session में आपको मैं और अच्छी assignment में दे सकूँ और आप और अच्छा score कर सकूँ तो thanks for watching my assignment मिलते हैं फिर next assignment में बाई बाई